हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज हम किस बारे में बात करने वाले हैं?
अजवाइन।
ओके, अजवाइन के बारे में नहीं, हमारा टॉपिक क्या है ये बताओ।
आज हम बात करने वाले हैं कि जिन लोगों को भूख नहीं लगती है वो लोग इस अजवाइन से भूख कैसे बढ़ाएं।
हाँ। ओके, हाँ, तो ये चीज हमारे घरों में मौजूद रहती है और इसको यूज करके हम भूख कैसे बढ़ा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ज्यादा कुछ नहीं करना, ये अजवाइन बिल्कुल आप सभी लोगों के घर में होगी। तो हम जल्दी से आपको बताते हैं कि किस तरह से इसको इस्तेमाल करके भूख बढ़ाया जाए। तो अन्नी, यहाँ पे पानी की बोतल क्यों रखी है बताओ?
मैंने इस बॉटल में पहले मैंने 200 ml पानी में थोड़ा सा अजवाइन डाल के उसको गर्म कर लिया।
हाँ। ठीक है।
और उसको फिर मैंने ठंडा होने दिया और उसका एक ड्रिंक बना के मैं इस बॉटल में भर रखी हूँ।
ओके, तो ये बात है। देखो दोस्तों, सिंपल सी बात है। देखो क्या क्या करना है, स्टेप्स बताओ अन्नी। वो जो अजवाइन है पहले उसको क्या करा हमने?
हमने क्या करा कि हम गए किचन में, 200 ml या एक कप डेढ़ कप पानी लिया, पानी लिया और उसके बाद उसमें अजवाइन डाल दिया।
ठीक है, हाँ, पानी लिया, उसके बाद अजवाइन की क्वांटिटी इससे भी शायद थोड़ी होगी ना, एक पिंच रहेगा, छोटा सा एक पिंच ना, दो पिंच के बराबर हमने अजवाइन लिया और पानी में उबाल लेना है, खौला लेना, ठीक है, ठीक है,
एक दो पिंच, दो पिंच अजवाइन होगा और उसमें हम लोगों को पानी में उखौला लेना है जब तक अजवाइन का रंग ना आ जाए, पीली पीली सी वाटर हो जाती है, फिर वो बन जाता है डिटॉक्स वाटर।
ठीक है,
आपकी बॉडी की इम्प्योरिटीज को हटा के आपके लीवर को साफ करता है, क्योंकि अजवाइन लीवर साफ करने में बहुत हेल्प
हाँ, ओके। और खर्चा कितना आएगा इसमें, इन दोनों चीजों में?
पानी तो भैया फ्री की मिलती है हमको घर पे।
हाँ, घर में होता ही है, और अजवाइन ये भी घर में ही होता है।
भैया दो दो चार रुपए की पांच रुपए की अजवाइन भैया नहीं है तो ले आओ पास वाली दुकान से।
हाँ, और चल जाती है, ऐसा भी नहीं कि अभी खाया खत्म हो गया, बस इतना करना है। और इसको आपने सुबह खाली पेट पीना है ना अन्नी?
आप इसको दिन भर पी सकते हो, बट प्रेफरेबल है कि आप सुबह एक बार पियो, बट ये बॉटल में करके, हाँ आप और बाकी और बाकी स्टोर करके सारा दिन रख ले अपना पीते रहे।
वो मैंडेटरी है, सुबह वाला पीना तो मैंडेटरी है, क्योंकि भैया सुबह ही पेट साफ नहीं होता, जिसकी वजह से भूख नहीं लगती है। हाँ, एक बॉटल में आप भर के रख लीजिए, इस वाले पानी को पीते रहिए, थोड़ा थोड़ा करके एक एक से पीते रहिए। और वैसे ज़ाहिर सी बात है कि गर्मी है तो ज़्यादा देर चलेगा नहीं, सुबह ब्रेकफास्ट में खा करके इसको ख़त्म कर लेंगे, पी करके ज़्यादा टाइम नहीं चलेगा। और जो अजवाइन हो साथ में उसको चबा लें, उसको फेंके ना, ठीक है। जो अजवाइन होगा उसको चबा लेना, उसको फेंकना नहीं है। और साथ में इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है दोस्तों कि यहाँ पर ये जो है ये एकमात्र ऐसी चीज़ है जो आपकी भूख बढ़ाने में हेल्प करेगी। आयुर्वेदिक रेमेडी है, पुरानी किताबों में लिखा है कि भैया इसको अगर आप ऐसे पियेंगे तो चलता रहेगा। ये मैं नहीं कह रहा, ये ट्राइड एंड टेस्टेड चीज़ है। आपको होता था ना, आप अपना रिव्यू बताइए।
मुझे होता था, फिर मेरी मम्मा, हाँ, फिर मेरी मम्मा ने कहा कि बेटा जब तक तुमको भूख नहीं लगेगी तुम मोटी कैसे होगी।
पहले, अभी से आठ नौ महीने पहले शायद ना। हाँ।
फिर उन्होंने भी बताया कि अन्नी तो अजवाइन का पानी पी, मम्मा ने भी बताया।
हम्म।
और ऐसे भी मुझे डाइजेशन की, तो जिनको डाइजेशन की प्रॉब्लम है, गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम है, वो सब लोग अजवाइन का पानी पिए, उनकी सारी प्रॉब्लम खत्म होगी।
हाँ। हाँ। आप बताइए दोस्तों, सोचिए इतनी सारी चीजों का समाधान आपको इस चीज से देखने को मिल रहा है तो क्यों ना करें। और एक चीज और बताया जाए, यहाँ पे तो हमने ये रेमेडी आपको बता दी, इसको फॉलो कर लें। एक चीज का ध्यान आपको और रखना है, वो अन्नी मैं भी आपको बताता हूँ, आप भी देखिए इसमें क्या कंडीशन है यहाँ पर, कि यहाँ पर हम लोग इनकम्प्लीट फूड खाते हैं जिसकी वजह से फूड कंप्लीटली डाइजेस्ट नहीं हो पाता। फॉर एग्जाम्पल, कभी हमने जैसे हम बाहर का फ़ूड खाते हैं तो उसके अंदर फाइबर नहीं होता, जिसकी वजह से वो डाइजेस्ट नहीं हो पाता। आपने भी नोटिस करा होगा, है ना, कि बाहर का हम फ़ूड खाते हैं, इसकी वजह से वो डाइजेस्ट नहीं हो पाता। तो हमें क्या करना है, हमें खाना है कंप्लीट फ़ूड, है ना, जिससे कि वो सारी चीज़ें एक साथ होकर के अच्छे तरीके से फ़ूड डाइजेस्ट हो जाए। क्यों हम खाने के साथ सैलेड खाएं? ताकि हमें एक्स्ट्रा फाइबर मिले, फ़ूड डाइजेस्ट हो जाए। तो इसी तरीके से आपको भी करना है, है ना। ऑडियंस को बताइए ये चीज़। हाँ है, बताइए।
बिल्कुल है, अगर आप खाना खा रहे हैं तो प्लीज ये मिस मैं भी करती थी, प्लीज आप सैलेड लेना शुरू करिए, एक्स्ट्रा फाइबर लेना शुरू कीजिए।
ये मिस्टेक करते थे ना आप भी? कंप्लीट फूड खाइए, सिंपल। अगर खाना खा रहे हैं तो आधा एक खीरा काट लिया साथ में, एक गाजर खा लिया साथ में।
और जो लोग, पहली चीज मैं बता दूं, जो लोगों को अपना वजन बढ़ाना है, जो लोगों को मोटा होना है, मसल गेन, मास गेन, जो भी करना है, वो लोग पहले खाने के एक दो घंटे तक पानी ना पिए।
हाँ, कृपया करके।
पहले भी ना और बाद में भी ना।
हाँ,
पहले पियेंगे तो आपकी भूख खत्म हो जाएगी और बाद में पियेंगे तो वो लगेगा नहीं।
जो खाया पिया वो लगेगा नहीं। हाँ, मतलब वो मतलब डाइल्यूट हो जाता है, जो एसिड रिलीज होता है वो ठीक से आपके फूड को डाइजेस्ट नहीं कर पाता है, स्टमक में एसिड रिलीज होता है, और जिसके कारण आपकी बॉडी में रिजल्ट नहीं आता। आप कहते हैं भैया मेरा तो पेट फूला फूला लग रहा है खाने के बाद। भैया क्यों क्यों ना लगे, आप खाना पचता ही नहीं है, पड़ता रह पड़ा रहता है, सड़ा रहता है, पेट में सड़ता रहता है। जो खाना दो घंटे में पचना होता है उसको तीन तीन चार चार घंटे लग जाते हैं, ब्लोटिंग रहती है। तो कहीं ना कहीं इस चीज को अपनी डाइट में ऐड करें जो आपको बताया। और अन्य दूसरी चीज
दूसरी चीज, पानी ज्यादा पिए लेकिन खाने के एक घंटे पहले नहीं और खाने के एक घंटे बाद तक नहीं।
और तीसरी चीज जो हमने अभी डिस्कस करी, हाँ, मतलब कंप्लीट फूड, कंप्लीट फूड, हाँ सिंपल सी बात है, कंप्लीट फूड खाना है।
फाइबर्स की क्वांटिटी ज्यादा के कंप्लीट फूड खाएं और फाइबर्स की क्वांटिटी ज्यादा कर लें।
खाना खा रहे हैं उसके साथ कंप्लीट फूड का मतलब खाने के साथ सलाद रख लें, दही रख लें, रायता रख लें, गर्मी के टाइम में कुछ रख लें कि खाना पच जाए, क्योंकि अकेला जब भी आप खाना खाते हैं तो कई बार आपको फाइबर की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है। सबकी बॉडी अलग होती है, सबको अलग अलग मात्रा में फाइबर चाहिए होता है, तो थोड़ा सा कई बार लोग हाँ।
और खा, एक चीज और बताऊंगी जो मैं पहले नहीं करती थी, खाने को ज्यादा से ज्यादा चबा के खाएं,
हाँ। हाँ, खाना चबा करके खाएं, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखते हैं। बहुत सिंपल सरल चीज़ें हैं। जिन भी लोगों को लगता है कि भैया हाँ हो गया, अब हम ऐसे हो गए वैसे हो गए, तो भैया इन सब चीज़ का ध्यान रखें, ऐसे हमें नहीं करना है। ध्यान रखेंगे सेहत का तो सेहत आपका ध्यान रखेगी और आप लंबे समय तक चलेंगे। आपका ध्यान रखेंगे मतलब आप लंबे समय तक कोई भी एक्टिविटी कर पाएंगे, आप बीमार नहीं होंगे, आपको काम में रुकावट होती है, दिक्कत होती है, स्टूडेंट है, पढ़ नहीं पा रहे, अपना गोल अचीव नहीं कर पा रहे, तो इन सारी समस्याओं से निजात आपको मिल जाएगा बस इस एक चीज़ से। अजवाइन वाला पानी, टाइम पर खाना खाएंगे, पूरा खाना खाएंगे, खाना कभी अपूर्ण ना हो। और तीसरी चीज़ यहाँ पर खाने से पहले और बाद में पानी नहीं पीना है, है ना।
मतलब एक घंटे तक।
हाँ, एक घंटे तक, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखें। बाकी इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये भूख बढ़ाने वाली वीडियो पसंद आई होगी। हमने आपको सारी जानकारी दे दी। जिन भी लोगों की भूख नहीं बढ़ती है, भूख नहीं लगती, वो लोग इस चीज़ को ट्राई करके देखें, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा, है ना।
जी
बाकी आप ख़त्म करते हैं,
पक्का। आप लोग ट्राई करिए और इसका हमको रिजल्ट कमेंट सेक्शन में बताइए।
ठीक है, मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।